Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूं Pragati. आज मैं आपके साथ एक साड़ी से वेस्टर्न लुक कैसे क्रिएट करते हैं वही शेयर करने वाली हूं। अगर आपके पास कोई गाउन या वेस्टर्न ड्रेस नहीं है तो अपनी साड़ी से आप वेस्टर्न लुक क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians are choosing.
First look को क्रिएट करने के लिए पहले आपको नॉर्मल saree draping करनी है। अगर आपको नॉर्मल saree draping नहीं आती है तो जो ये पिक्चर आपके सामने शो हो रही है उस वीडियो का लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूँगी, आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं। तो इस स्टाइल नंबर वन को क्रिएट करने के लिए पहले मैंने यहाँ पर पल्लू को ट्विस्ट किया है और अपने नेक के पास राउंड घुमाते हुए फ्रंट में ले आई हूँ। और फ्रंट में लाने के बाद पल्लू के कॉर्नर पर मैंने थोड़ी सी प्लीट्स बनाई हैं और प्लीट्स को हम जो अपने नेक के जो बैक वाला पोर्शन है उस पर सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे और इसमें हम बस एक वेस्ट बेल्ट ऐड करेंगे और हमारा ये लुक बिल्कुल रेडी हो चुका है। इस लुक को आप विंटर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अपने किसी भी हाई नेक या स्वेटर के ऊपर इसको बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं विंटर में और बिल्कुल ठंड भी नहीं लगेगी और आपकी ये saree draping बहुत ही स्टाइलिश लगने वाली है और देखकर बिल्कुल नहीं लगेगा कि आपने ये लुक साड़ी से क्रिएट किया है। तो स्टाइल नंबर वन बिल्कुल रेडी हो चुका है। अभी आप उसका फाइनल लुक देख रहे हैं। तो चलिए आइए अब मैं आपको लेकर चलती हूँ स्टाइल नंबर टू की तरफ। स्टाइल नंबर टू को भी क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर सिर्फ पल्लू वाले पार्ट को लिया है। यहाँ पर हम पल्लू के दोनों कॉर्नर को लेंगे और दोनों कॉर्नर को लेने के बाद एक को पीछे से लाएंगे और एक को आगे से, और उस पर एक नॉट बना लेंगे शोल्डर पर, यानी कि गांठ लगा लेंगे और इस नॉट को हम सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। मैंने यहाँ पर डिज़ाइनर ब्लाउज़ पहना है इसलिए मेरे ऊपर जो नॉट वाला पार्ट है वो कवर हो चुका है। अगर आप सिंपल ब्लाउज़ पहनेंगे तो उसमें कोई भी फ्लावर या ब्रॉच लगा सकते हैं। और अब हम बचे हुए पार्ट को आगे की तरफ लाकर छोटी-छोटी प्लीट्स बना लेंगे और प्लीट्स बनाने के बाद उसको एक वेस्ट बेल्ट से वहीं पर फिक्स कर देंगे। और यहाँ पर जब मैं वेस्ट बेल्ट लगाऊंगी तो ये प्लीट्स को पकड़ेंगे ऊपर की तरफ और यहाँ पर वेस्ट बेल्ट ऐड कर लेंगे। यानी कि वेस्ट बेल्ट लगाने के बाद हमारा जो ये ऊपर वाली प्लीट्स हैं ये फ्रिल का लुक देंगी। और देखिए कितने अच्छी सी फ्रिल आई हैं और ये एक गाउन का लुक दे रही हैं। अगर आप साड़ी में पल्लू को कैरी नहीं करना चाहते हैं और विंटर में भी इस लुक को आप क्रिएट कर सकते हैं अपने किसी भी स्वेटर के ऊपर या हाई नेक के ऊपर, और ये काफ़ी अच्छा लुक देंगी। ये देखिए काफ़ी फ्लेयरी लुक आया है। तो हमारा स्टाइल नंबर टू बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप उसका फाइनल लुक देख रहे हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे मेरे आगे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल पाएँ। और इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहूँगी। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कौन सा स्टाइल नंबर सबसे अच्छा लगा है। तो चलिए आइए अब चलते हैं स्टाइल नंबर थ्री की तरफ। स्टाइल नंबर थ्री को क्रिएट करने के लिए आपको कोई भी लेगिंग या विदाउट स्लीव्स टॉप पहनना है। उसके बाद आपको अपनी साड़ी लेनी है और साड़ी का जो कॉर्नर वाला पार्ट है, लास्ट वाला, उसको लेकर अपने बैक में पीछे से ट्विस्ट करते हुए अपने फ्रंट में लाना है। नेक एरिया के पास आपको एक नॉट बना लेनी है और नॉट को बहुत टाइट मत बनाइएगा, थोड़ा लूज़ रखिएगा। और उसके बाद हम जो बची हुई साड़ी है उसको आगे फ्रंट में ले आएंगे और उसकी प्लीट्स बनाएंगे लास्ट वाले कॉर्नर को लेकर। सारी प्लीट्स को एक साथ अच्छे से गैदर कर लेंगे और गैदर करने के बाद नीचे तक एक साथ इन प्लीट्स को अरेंज कर लेंगे। और जो हमारा नेक एरिया है जहाँ पर हमने नॉट बनाई थी वहाँ से उन प्लीट्स को लेते हुए बाहर की तरफ उनको निकाल लेंगे। और नीचे के दोनों कॉर्नर को लेकर पीछे की साइड नेक एरिया में हम एक नॉट बना लेंगे। और नॉट बनाने के बाद जो आगे की जो फ्लेयर है, यानी कि जो हमारी जो फ्रिल है, उसको आगे की तरफ ले आएंगे दोनों शोल्डर पर। और दोनों शोल्डर के पार्ट्स को थोड़ा शो करते हुए इस टाइप से साइड में, दोनों साइड में करें और हमारा आगे का पोर्शन रेडी हो जाएगा। और सेम उन्हीं प्लीट्स को हम वापस अरेंज करेंगे, उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए नीचे तक सारी प्लीट्स को अरेंज कर लेंगे। इससे पहले मैंने साड़ी से रिलेटेड और भी कई वीडियो बनाए हैं, अगर आप उन वीडियो को देखना चाहते हैं तो उनके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और वीडियो के बीच-बीच में आप आई बटन में भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। अभी सारी प्लीट लगभग अरेंज हो चुकी हैं और सारी प्लीट्स को फ्रंट से ले जाते हुए बैक साइड से लाते हुए हम इसको वापस फ्रंट में ले आएंगे। जिस पैटर्न को मैं फॉलो कर रही हूँ उसी पैटर्न को आप फॉलो करते हुए इस लुक को क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद बैक से जो प्लीट को हम फ्रंट में लेके आए हैं और आगे की जो फ्रंट की प्लीट है उनको दोनों को मिलाकर हम अटैच करके सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। और जो नीचे का जो हमारा पार्ट है उसको हम अच्छे से फिनिशिंग देते हुए रेडी कर लेंगे। उसके बाद साड़ी के बैक में जो लूज़ वाला फैब्रिक हमारा बचा है उसको हम पीछे से लाते हुए फ्रंट में ले आएंगे। आप चाहें तो यहाँ पर एक नॉट बना सकते हैं या फिर अगर आप नॉट नहीं बनाना चाहते तो आप उसको सेफ्टी पिन से सिक्योर भी कर सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर एक वेस्ट बेल्ट ऐड करूँगी और इस साड़ी का भी ये हमारा ये फाइनल लुक रेडी हो जाएगा। तो चलिए आइए अब मैं आपको स्टाइल नंबर थ्री का फाइनल लुक दिखाती हूँ। यहाँ पर मैंने न्यूड कलर की हील्स को कैरी किया है और ज्वेलरी में मैंने बड़े-बड़े हुप इयरिंग्स को कैरी किया है। तो देखिए हमारा कितना इजी तरीके से साड़ी से एक वेस्टर्न ड्रेस रेडी हो चुका है। और अगर आप ऊपर टॉप नहीं पहनना चाहते हैं तो बिना टॉप के भी इस ड्रेस को ट्राई कर सकते हैं। लास्ट के जो दो, दो स्टाइल मैंने आपको बताए हैं इनको क्रिएट करते समय आपको दो बातों का ध्यान रखना है। एक तो आपकी साड़ी में अगर फॉल ना लगी हो तो ज़्यादा बेटर है, बिना फॉल के ये लोग काफ़ी अच्छे लगेंगे। और इसके लिए अब अगर आपको साड़ी सिलेक्ट करनी है तो आपको प्रिंटेड साड़ी सिलेक्ट करनी है जिसमें कि पल्लू वाला पार्ट में कोई भी डिज़ाइन ना हो, क्योंकि ज़्यादातर जो साड़ियाँ आती हैं उनके पल्लू के पार्ट में डिज़ाइन होता है।
आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बिल्कुल प्रिंट वाली साड़ी सिलेक्ट करनी है या फिर आपकी साड़ी बिल्कुल प्लेन हो तो उसमें भी ये लुक काफ़ी अच्छे लगेंगे। लिए आइए अब चलते हैं स्टाइल नंबर फोर की तरफ। स्टाइल नंबर फोर को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर साड़ी को डबल फोल्ड किया है, यानी कि दो पार्ट में फोल्ड कर लिया है। और फोल्ड करने के बाद जो जॉइंट वाला पार्ट है उसको हम लेंगे और जो लास्ट वाला पार्ट है उसको हम छोड़ देंगे। उसके बाद हम एक हाथ का जो भी जितना मैंने आप पार्ट लिया है उतना ही आपको लेना है, ऐसे मेज़र करते हुए, और बैक साइड में हमको ट्विस्ट करते हुए जो साइड वाला पार्ट है उसको फ्रंट में ले आना है और दोनों शोल्डर पर लाकर इसको हमें यहाँ पर सेफ्टी पिन से सिक्योर कर देना है। तो अब मैंने यहाँ पर इन दोनों को सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लिया है और जो जॉइंट वाला पार्ट है वहाँ से हम पूरी साड़ी को लाते हुए उसका जो कॉर्नर वाला पार्ट है उसको हम यहाँ पर फ्रंट में ले आएंगे और कॉर्नर से लेकर एंड तक के पार्ट में हम यहाँ पर प्लीट्स बना लेंगे। और सारी प्लीट्स को गैदर करने के बाद हम यहाँ से अंदर से लेंगे प्लीट्स को और बाहर की तरफ लेकर आएंगे और ये सारी प्लीट्स को इक्वल करते हुए फैलाते हुए जो कॉर्नर वाला पार्ट है दोनों के कॉर्नर वाले पार्ट को लेकर साइड में यहाँ पर हम सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। तो ऊपर हमको ये फ्लावर वाला लुक मिल जाएगा। मैं यहाँ पर इस फ्लावर को, जो ये फ्लावर वाला लुक है, अच्छे से इसको यहाँ पर अरेंज कर लूँगी। उसके बाद जो हमारे बचा हुआ पार्ट है साड़ी का फ्रंट में लाते हुए उसको हम अच्छे से बैक से फिनिशिंग देते हुए उसको हम फ्रंट में लाते हुए आगे से रैप कर लेंगे पूरा। अगर जितनी बची हुई साड़ी है उसमें आपके एक या दो फोल्ड आएंगे, उसको हम अच्छे से रैप करके यहाँ पर साइड में सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे बचे हुए कॉर्नर को। सेफ्टी पिन से सिक्योर करने के बाद हम यहाँ पर एक वेस्ट बेल्ट ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर एक ब्लैक कलर की बेल्ट को ऐड किया है। तो अभी आप इसका फाइनल लुक देख रहे हैं। मैंने यहाँ पर ये न्यूड शेड की हील्स को कैरी किया है और बड़े-बड़े हुप इयरिंग्स को कैरी किया है ज्वेलरी में। इस लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने अंदर जो यहाँ पर मेहरून कलर का विदाउट स्लीव टॉप को पहना था उसके शोल्डर को मैंने थोड़ा सा डाउन कर दिया है। अगर आप चाहें तो बिना टॉप के भी इस लुक को क्रिएट कर सकते हैं। अंदर इनर वियर कैरी करने के बाद इस लुक को क्रिएट कर सकते हैं, बट आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि आपकी साड़ी ट्रांसपेरेंट ना हो तो ही आप बिना टॉप के इस लुक को क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपकी साड़ी मोटो फैब्रिक की है तो बिल्कुल आप बिना टॉप के इस लुक को क्रिएट कर सकते हैं। बहुत ही जल्द साड़ी से रिलेटेड मैं आपके लिए एक और वीडियो लेकर आऊँगी, जिसमें कि मैं इसी साड़ी से आपको इंडियन लुक क्रिएट करके बताऊंगी। अलग-अलग तरीके से आप इस साड़ी को इंडियन स्टाइल में कैसे ट्राई कर सकते हैं। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इन चारों में से आपका फेवरेट कौन सा स्टाइल नंबर है। तो thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.